उस विडियो में मैं आपको दिकाने वाली हूँ माता रानी के भावन पर जो मार्केट है और छोट छोटी सी दुकाने है प्रिशाद की और मैं आपको दिखाऊंगी रास्ते में पढ़ने वाला चरंड पादू का मंदिर तो आप मेरी वीडियो पर बने रहें और देखते रहें मेरी वीडियो को तो काईस देखे इस तरह से जब हम उतरते हैं मातरानी की मतलब मातरानी और बहरो बाबा के दर्शन करने के बाद तो इस तरह से छोटी छोटे से दुकाने और मार्केट बहुत सकते हैं आती हैं जिस पर से आप रिशाद या पिर कुछ भी मातरानी से संबंदित मूर्टी कुछ यहां पर है अक रोड बडाम सब कुछ मिलता है आप भी तो अगर कोई चाहता है तो यहां से शॉपिंग कर सकता है तो मैंने सोचा मैं आपको दिखा देती हूं अपने व्लोग में तो जब हम उतरते हैं तो उतरते हूं इस टाइप से दुकाने आती हैं और यहां पर आप यहां पर मसाद ले सकते हैं और बहुत ही अच्छी होती है तो इस नहीं होता है थालत खराब हो चुकी है बासकेट लड़्डू गोपाल बैठे हैं इसके डखकन टूप चुके हैं और बैक का बहुत लोड है तो इजी नहीं होता बैठना जैम आता भी फिर से दोस्तों तो देखे इस तरह की मसाज करने की मशिन में हाँ पर कुछ लोग मसाज की कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है अमने वी लास्ट टाइम जो हम आये थे अभी उथी अब की बार नहीं लिए हैं तो गाइज यहां पर होती है अच्छी लगती हैं देखिए मैं दिखा देती हूं आपको तो देखो किस तरह से पूरा भावन से लेके निच्छी तक दुगाने बनी हुई हैं और आते हुए अपनी सोगर भी ले सकते हैं तो गोड़े से हमने अपने सकत्या है पूरा और यहां पर जहां हमें यह ढोड़ा छोड़ेगा वह होगा बान गंगा तो बान गंगा पर हमें छोड़ देंगे इसके बाद मिजाना होगा पैधन और लेना होगा ओपोग तो काइज हम इसर चुपे हैं लगभग हमारा ने पूरी कन्डी है तो गोड़ए दिर बार तो गाइज जप हम उतर रहे हां तो इसार्ड़ी का मंदर लेकिन हम हριoires से तो यह नहीं पडाता रास्ते में डेंडिकिन अब हम उतर रहे हैं हां हांति पर तका रास्ते से तो गैज इसलिए रास्ते में आया है चरका őरन जावट हो रखी है और बहुत ही सुन्दर बंदिर है और हम भार से ही माता रानी को नमस्कार कर लेते हैं क्योंकि इतना समय नहीं है जो मैंने आपको जाएंगे लेकिन हमरे पास समय की शोटे हैं चुट-चुटे बच्चे साथ में है इस वजए से मैंने सोचा मैं आपको भार से ही दर्शन करा दूंगी तो गाइस देखिए ये दुखाने मतलब जहां तक ओटो मिलते हैं वहां तक ही बनी नहीं है और यहां पर घोड़े यहीं से और श्री माता वैशनो देवी की यात्रा आरम होते हैं अगर कोई आना चाहता है कोई चरण पाजु का मंदिर यात्रा में सबसे हैं आप देखिए बहुती सुन्दन नजारा होता है रात के समय में लाइटे चली हुई होती है तो आपको यह देखने क तुक्वान आगया फजबर दस जैम आता दी हम कोशिश करते हैं कि सुबह को चड़े हो रात्री कर जाए तो अभी फीन चार बार से हम ऐसा ही कर रहे हैं नहीं तो हमने लिए हैं एक दिन कब विश्राम करते थे उसके बाद उतर से हमें तो नहीं तो क्या हुआ हुआ लास् आता हो चुकी है लेकिन पिर भी जैम आँ लोगना हर टाइम तो हमारी हो चुकी है यात्रा पूरी और हम आ गये हैं और भवन से वापस और दर्शनी गेटल यह नजारा क्प्लीट हो जाती है न आपको पता है सब के दर्शन हो गए यात्रा हमारी हो अच्छे से जैम आता और इसे देखो यह कैसे अराम के इसने चपड़ी चड़ रही है और घोड़े पे इसने खोदी है चपड़ रहा हालत हो गई है खराब रात के यह सो गई थी और अब करेंगे मोटो और जाएंगे होटल और मन करा दो हैं हमारा यत्रा का सफर तुरा दिन हो गया में का इस था राज के 11 बजसे क्ड़ी और हम में पिक कर सकती थी और टाइम क्या हो रहा है बारा बज़े तक कजा होटल वाले कटाएं कि 11 तक पिक कर सकते हैं और हम निकल लिए अपने होटल की साइट जात्रा हुई पूरी सब बोलो साचे दर्बार की जे आगे की साइट ओटो में और जैसी ओटो वाला चला रहा था हमारे जस्त आंखों के सामने हो इतनी टेज़ गिरा है कि आप एक में कितने आसकते हैं लगी लग राता उनको नहीं बढ़ा करें अगर आप चाहें तो आप एट सकते हैं इसमें से ना आप पी निकल के गिर सकते हो और यहांस सब्सक्राइब हुआ है इसलिए मैं आपको बंदा रही हूं कभी ऐसी गलती आप ना करें बुजूर्ण और बच्चों को आगे की साइड ना बठाएं तो गाइस हो चुकी है सुभा होटल हम पहुच चुके थे और अब होटल में किया हमने रात को रैस्ट आप निकल ली है हम अपने घर की और और यह है रास्ते का सफर और घर जाने से पहले हमने लिए कुछ अक्रोट और बदा किशमिस यह जो अनवी फ्रूट ड्राइफ्रूट्स दिकरी आपको यहां से लिये थे उसका व्लॉग मैंने आपको अलग से दिया है प्रिशाद का तो आप देख सकते हैं मेरे मतलब व्लॉग में जाकर और अब कितना सुहावना मोसम हो रहा है देखिए पहाड़ी पहाड जारो तरफ ग्री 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 वाट ब्यूटिफुल नजारा मेरी नजरों में तो बहुत है और साहिक बच्चिलों का इतना आनत नहीं आता जितना ही जास्तों का आता है तो अच्छा लगता है चाकर से पहाड़ और अपनी वीचर दिलिवी उसको देखते हुए बस लोग प्राइब पर निकल जाओ तो वही है और आप लोगो मेरी इस वीडियो में कि जंबू से कट्रा नंका नंका सुरावना है और मैं राते में भी आपको दिखाऊंगी पूरा की अप घर कैसे पहुचिए तो आप तेरी वीडियो पर देखते हैं और यह वीडियो में बनाईर अज आपके पहुचा लिदी तो शुचा भी आपके साय सेयर करते हैं गाइस काफी टाइब वही टाइम हो गया था वप लिध्यों कि विला वीडियो के एडिट करने का तो आज मैस को एडिक करे आपको व्रीयो रास्ते में हमाब चाहते हैं तो आपको पूरा से बंदर ही तो आप जिसके मज़राद दे सकते हैं देखिये इम्ती जाद़ कुरी है सारे रास्ते में और को हो थी अच्छा लगा हमें हापर तो हो थी प्यारा और बीजी को बता रहा है वोब्स का आप देखिये आप तो पसंदाया गाईज और कुछ इस तरह से पूरा सफर हमें तै किया इमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंदाया यूठी गाईज आपको अगर मेरे वैश्णो माता के व्लोग्स देखने हैं तो आप देरे चैनल पर जाकर बेख सकते हैं मैंने पूरी कोशिश की है वैश्णो देवी की फुल यात्रा आपको दिखाने की जो भी कुछ मैंने कैप्चर किया था अपने व्लोग्स में दिखाया है गाईज और जादे से जादे दिखाया है मेरे व्लोग्स काफी बड़े हो गए हैं मैंने इसलिए बनाए है क्योंकि जो भी कुछ भावा इतना ब्यूटिफुल था मैंने सब कुछ रैप्चर किया तो उमीद करती हूं आपको पसंद जरूर आएगा और आप तरी ब्लोग को देखिए सपोर्ट किजिए और आप देखो इस तरह से कितना अच्छा रास्ता था और काफी समय बाद हम आये हैं क्योंकि दो साल से करोणा की विज़े से नहीं आपा रही थे हैं किन आप आये हैं तो बहुत अच्छा रहता है रास्ते में रहते हैं कि दच्छों को भूब लगी बहुत रही है और हम दोसे था अब तोड़ा अपर गाजबाद जाना था वापी लगबा सफ़ता है तो बन लेते हैं रैस को और कुछ चाय पाती लोते हैं तो इसके बाद जाना चलते हैं सफ़र तो इतक्छे आगा रहते हैं ठाफ़े रास्ते में है लाबा पढाता तो ऑसी का की फिरक पी मे तो बेकार है तो ही बीए तूद्सा पिए योगए धिक्ते क्यां पर और तो आ गाइज अब होच चुके हैं, बहुत देज बच्चों को तो ये नर्मल डाबा है, हम आ गए यहापर, और हम बुझे बिलकुल भी भूखती थी, तो मैं कार से बिलकुल बी नहीं दिली और हिम्मत ही दिली तो मैंने बोला बच्चों से कि आप जाओ, आप फी शूट करना, औ आपको व्लोग देते रहेंगे, हम देरे देरे व्लोग साएंगे, टाइम लगेगा गाईज, और पार्ट साएंगे व्लोग के, क्योंकि वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएंगी, अगर मैं एक ही पार्ट में बनाऊंगी, तो आप देखना जरूर, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो नेक्स व्लोग में, तब तक के लिए, बाइबाइ, गुड़ नाइट एवरिवन, जै माता दी, तो गाईज यहां पे मच्छर भी बहुत थे, इस वज़े से खाने में में मच्छर आ रहे थे, क्या दिखा रहे हो, व्यू, तो हम में कार में है, तो भाइ गाईज, बाइबाइ, यही लाइटनिंग रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, बाइबाइ, बंद करो, तो यह था निर्मल फैमिली धाबा, और अगर आपको खाना, नहीं पानी पेने पीट लाँ, अगर आपको खाना है, तो आप यहां प होते हो, चीप में, तो इलते हैं आपको नेक्स वाप में, तो यहां पे साब 15 निट होगा पर हमारा खाना नहीं आया, पीछे और भीड आ रही है, पर हमारा खाना नहीं आएगा, दोस्तों, दोस्तों हम भूग के माने, पेट में दर्द हो रहे हैं बूग के लिए, और काईस, तो मेरा खाना हो चुका है, खतम, तो कि खाना बहुत लेट आया था, और एक कर के आया था, और खाना स्टार्ट कर गया था, तो इसलिए मैंने खाना की वीडियो नहीं बनाई है, तो बहुत साही मैनर भी नहीं आया था, तो अभी हमने खाना खालिया है, और अभी ह आगया गरम धरम धाबा ये है रात का नजारा गरम धरम धाबे का और जस्ट उसके पास है अमरिक सुप देए और भीड कि दिनी है तो इस रोड पर धाबे ही धाबे हैं और ये है मूर्थल गाइस और अब हम पहुंच चुके हैं मूर्थल में और कुछ दिर बाद पहुंच जाएंगे हम घर आप आगया है शिवा धाबा तो अब ये हमारे जाने कब लोग हैं तो गुड़ नाइट गाइस मिलते हैं नेक्स वीडियो नेक्स लोग में तब तक के लिए शुब रात री जैम आता दी तो गाइद अब आचुकी है मन्नक अवेली बूर्थल वाली तो हमें लंच किया था वो दो थी तुन चेक्रमेंट झाल